देखो हम स्टार्ट करें algebra of vectors. Algebra of vectors में ना सबसे पहले हम देखते हैं कि बेसिक टर्म्स क्या क्या है। सबसे पहले फिजिकल क्वांटिटी, किसे कहते हैं हम फिजिकल क्वांटिटी? कोई भी ऐसी क्वांटिटी जिसे मेजर किया जा सकता है उसे हम क्या कहेंगे? फिजिकल क्वांटिटी कहेंगे। Any measurable quantity are called physical quantity. जो भी तुम मेजर कर सकते हो, जैसे लेंथ मेजर कर सकते हो, ठीक है, वेट मेजर कर सकते हो, मास मेजर कर सकते हो, टाइम देख सकते हो, ये सब सब क्या है? Physical quantities. They are of two type, दो तरह की होती है, एक Scalar होती है, एक वेक्टर होती है। Scalar वो होती है जिनमें केवल मैग्नीट्यूड होता है, यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ यूनिट भी होगी, ठीक है। जैसे मास है, मास अगर कह दिया जाए कि भाई मेरा मास कितना है, थर्टी सेवन के जी, अब ये थर्टी सेवन तो हो गया मैग्नीट्यूड और ये हो गया इसकी यूनिट, ठीक है। अभी अगर पूछा जाए कि भाई टाइम कितना हो रहा है तो ग्यारह बज रहे सुबह के, इलेवन ए एम, ठीक है, ठीक है। तो ये, ये ए एम जो है यूनिट नहीं हुई है, कभी तुम्हें सोचो कि ये यूनिट है, ठीक है। अगर तुमसे कोई पूछेगा तो भाई टाइम बता दो कितना हो रहा है, तो टाइम क्या होता है, दो घंटे two hour and thirty seconds, thirty minute. अब टू आवर थर्टी मिनट ये जो होगी ना आवर और मिनट, ये इसकी यूनिट हो गई, और ये टू और थर्टी जो लिखा है ये मैग्नीट्यूड है, यहाँ ये इलेवन जो है ये एक मैग्नीट्यूड है। तो मास हुआ, टाइम हुआ, ठीक है। इसके बाद स्पीड है, ये क्या है हमारे पास, Scalar Quantities. डिस्टेंस भी एक Scalar क्वांटिटी होगी, ठीक है। तो Scalar Quantities वो जिनमें केवल मैग्नीट्यूड होगा, डायरेक्शन नहीं होगा। Vector quantities, those physical quantities which has both magnitude and direction. अब जैसे मास था वो केजी में मेजर होता है, ठीक है। वेट है ये न्यूटन में मेजर होता है, ठीक है। वेट क्या होता है, इसका डायरेक्शन फिक्स होता है toward the centre of earth, earth के सेंटर की तरफ लगता है वेट, ठीक है। डिस्टेंस है, डिस्टेंस भाई देखो यहाँ से चले, यहाँ से और ऐसे घूम घाम के यहाँ तक आ गए तो पूरा ये डिस्टेंस होगा। लेकिन डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो ये इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस है इनिशियल और फाइनल पॉइंट की, ये डिस्प्लेसमेंट है। देखो जब हम ऐसे जा रहे थे घूम फिर के तो डायरेक्शन कोई फिक्स नहीं था, तो वो क्या हो गया, Scalar क्वांटिटी। और जब हमें कहते हैं डायरेक्शन फिक्स हो गया कि इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच में, तो क्या हो गया, वो वेक्टर क्वांटिटी। तो displacement is a vector quantity. इसमें क्या होगा, अगर डिस्प्लेसमेंट कोई बताएगा तो बताएगा तुम्हें टू किलोमीटर ड्यू ईस्ट। अब डायरेक्शन जोड़ दिया ना तो ये क्या होगी, वेक्टर क्वांटिटी। वेलोसिटी, वेलोसिटी और स्पीड, स्पीड क्या थी, Scalar क्वांटिटी। स्पीड क्या कहेगा, फाइव मीटर पर सेकेंड, और इसमें क्या कहेगा, five metre per second due north, direction बताएगा तो वेलोसिटी हुई। एक्सेलरेशन है, फोर्स है, ये सारे के सारे क्या है, Vector Quantities है। अब देखते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। एक वेक्टर है ए बी, ए बी, देखो इस ए बी ऐसे लिखा हुआ है ना, इसका मतलब ये है कि ए से बी की तरफ, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है और ए से बी की तरफ है वेक्टर, ठीक है। अगर वेक्टर बी ए लिखेंगे, बी ए, तो उसमें क्या होगा, ये ए है, ये बी है, बी से ए की तरफ, ठीक है, ऐसा नहीं लिख सकते जैसे बी बी ए वेक्टर को कभी तुम सोचो कि मैं बी ए को ऐसे लिख दूं, बी ए वेक्टर को ऐसे लिख दूं, ये नहीं लिख सकते, ये अलाउड नहीं है। ये एरो ना उल्टे वाला एरो जो है वो अलाउड नहीं है, तो ये चीज नहीं लिखोगे, ध्यान रखना। तो ए बी वेक्टर, इसमें इनिशियल पॉइंट क्या हो गया, ए हो गया, और बी क्या हो गया, टर्मिनल पॉइंट। अब इस ए बी वेक्टर में ना तीन चीजें जुड़ी हुई हैं। देखो पहली क्या जुड़ी हुई है वो है इसका मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड मतलब इसकी लेंथ ए से बी तक लेंथ या फिर मैग्नीट्यूड, वो क्या होगी, ए से बी तक, बस ए बी। तो लेंथ का हो या मैग्नीट्यूड का हो, जैसे ए बी वेक्टर है उसकी लेंथ और मैग्नीट्यूड को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ए बी का मॉड या फिर सिंपल ए बी से। ठीक है, ये हुई लेंथ। दूसरा होता है इसके अंदर डायरेक्शन। डायरेक्शन क्या है, from A to B. Direction क्या है इसमें, डायरेक्शन क्या है, फ्रॉम ए टू बी। और थर्ड चीज जो इसमें आती है वो है सपोर्ट। सपोर्ट जो है क्या है, इस ए बी वेक्टर के, ये ए बी वेक्टर जिसे एक इनफाइनाइट लाइन का जो पार्ट है दैट इज सपोर्ट। तो ये जो रेड कलर, रेड पेन से मार्क की है ना, ये सपोर्ट है इसमें। ये सपोर्ट जो है इसका पार्ट भी हो सकता है और इसके पैरेलल भी हो सकता है। तो सपोर्ट क्या है, a line of unlimited length of which A B is a segment is called the support of vector A B. इस सपोर्ट का कहीं कोई यूज नहीं होने वाला, तो अगर सपोर्ट समझ में नहीं भी आता ना तो भी रहने देना, बस इतना ध्यान रख लो एक इनफाइनाइट लेंथ है जिस लेंथ का एक ए बी जो है पार्ट है, दैट इज दो, जो इनफाइनाइट लेंथ थी वो हम सपोर्ट कहते हैं। अगर इनफाइनाइट लेंथ वाली ये सपोर्ट समझ में नहीं भी आते ना तो भी कोई नहीं, स्किप कर दो, ये वर्ड कभी आगे यूज नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है सेंस। सेंस क्या है, सेंस ऑफ ए बी मतलब direction of A B. Sense कह दो या फिर डायरेक्शन कह दो। अगर ए बी का डायरेक्शन तो ए से बी होगा, अगर बी ए की बात करें तो डायरेक्शन बी से ए की तरफ होगा। अब देखो ए बी का मैग्नीट्यूड और बी ए का मैग्नीट्यूड सेम होगा, क्योंकि ए बी लिखो तो ए से बी तक और बी ए लिखो तो बी से ए तक, लेकिन दोनों के डायरेक्शन अपोजिट हो जाएंगे। अगर डायरेक्शन अपोजिट हो जाएंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं ए बी वेक्टर जो है वो minus times of B A vector है। माइनस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि डायरेक्शन अपोजिट है दोनों का। क्लियर?